देखिए, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने गुरुवार को वरिष्ठ अधिकारियों और चिकित्सा विशेषज्ञों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में कई बड़े फैसले किए हैं, जिसमें बड़ा फैसला लिया है कि अब कोरोना से जूझ रहे राजस्थान के शहरी क्षेत्रों में घर से बाहर निकलने वाले हर शख्स को अब मास्क लगाना होगा।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9.
कोई भी बिना मास्क के राजस्थान में अब निकल नहीं सकता है और राजस्थान के अंदर अब ये मास्क जो है वो अनिवार्य कर दिया गया है। हालांकि ये जो मास्क है ये केवल शहरी और जो परिषद के क्षेत्र हैं वहाँ पर किया गया है, ग्रामीण इलाकों के अंदर ये मास्क जो है वो अनिवार्य नहीं है। लेकिन शहरी इलाकों के अंदर बिना मास्क लगाए कोई भी घर से बाहर नहीं निकलेगा और अगर कोई भी आ, मास्क बिना लगाए निकलता है और इस कानून का इस इस समय लॉकडाउन का उल्लंघन करता है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी होगी। मुख्यमंत्री ने इसके लिए स्पष्ट निर्देश दे दिए हैं। सीएम ने निर्देशित किया है कि प्रदेश के सभी शहरी क्षेत्रों में मास्क लगाना अनिवार्य करने के साथ साथ इसकी सख्ती से पालना की जाए, ऐसा निर्देशित उन्होंने पुलिस विभाग को भी कर दिया है, जिससे कि इसकी कड़ाई से पालना की जाए। इसके साथ ही लॉकडाउन के दौरान जो प्राइवेट स्कूल हैं वो अब बच्चों की फ़ीस वसूल नहीं कर सकेंगे अगले तीन महीने तक। इसको लेके शिक्षा विभाग ने निजी स्कूलों को निर्देशित निर्देशित कर दिया है और शिक्षा राज्य मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा और मुख्यमंत्री की जो बातचीत हुई है उसके बाद ये फैसला लिया गया है। लॉकडाउन के दौरान अभिभावकों से फीस वसूली किसी प्रकार से नहीं हो सकती है, क्योंकि लगातार सोशल मीडिया पर इस तरीके से आ, कई बातचीत हो रही थी, आ, लोग बातचीत कर रहे थे कि सोशल मीडिया के ऊपर कि जो इस समय निजी स्कूल खुले हुए हैं वो फीस वसूली कर रही हैं, वो फीस वसूली में सरकार आ, किसी प्रकार से लगाम लगाए, तो सरकार ने इसके ऊपर ये फैसला ले लिया है। कई अभिभावकों को राहत मिलने की उम्मीद है, लेकिन संशय भी बरकरार है कि क्या वाकई ऐसा हो पाएगा, ये आ, अभी देखने वाली बात होगी। इसके साथ ही सरकार ने ये भी स्पष्ट कर दिया है कि इस दौरान स्कूलों को जो उनका स्टाफ है उसको पूरा वेतन देना होगा, उनके वेतन में किसी प्रकार की कटौती नहीं कर सकते हैं। अगर कोई ऐसा करता पाया गया तो उसके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई विभाग कर सकता है। यदि स्कूल संचालक फीस मांगते हैं या किसी प्रकार का दबाव बनाते हैं अभिभावकों के ऊपर या छात्रों के ऊपर, तो मामले में कार्रवाई की जाएगी। फीस के अभाव में किसी भी छात्र का नाम नहीं काटा जाएगा, इसको लेकर भी सरकार ने निर्देशित कर दिया है। और इसके साथ ही एक बड़ा फैसला राजस्थान सरकार ने इस वक्त किया है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने स्पष्ट निर्देशित कर दिया है कि 10वीं और 12वीं बोर्ड परीक्षाओं वाले विद्यार्थियों को छोड़कर अन्य जितनी भी कक्षाएं हैं उन सभी स्कूली विद्यार्थियों को अगली कक्षा में प्रमोट कर दिया गया है। इसके लिए भी सरकार ने आदेश जारी कर दिए हैं और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने यह निर्देशित कर दिया है कि स्कूल और कॉलेज में ऑनलाइन लेक्चर जो हैं और ई लर्निंग की व्यवस्था शुरू की जाए, जिससे कि बच्चों का विद्यार्थी जितने भी हैं उनकी पढ़ाई के अंदर किसी भी प्रकार से बाधा ना आए, वो पढ़ाई लगातार शुरू रहेगी, जिससे घर पर रहकर ये जो समय है लॉकडाउन का उसका सदुपयोग हो सके। इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने यह निर्णय भी लिया है कि प्रदेश के सभी उच्च शिक्षा और तकनीकी शिक्षा से जो जुड़े संस्थान हैं वो 15 अप्रैल से ग्रीष्म अवकाश घोषित कर सकते हैं, लेकिन स्कूलों के अंदर 15 अप्रैल से ग्रीष्म अवकाश घोषित नहीं होगा। इसके साथ ही राजस्थान तकनीकी विश्वविद्यालय से संबद्ध संस्थानों में लॉकडाउन हटने के बाद जो आठवां सेमेस्टर होगा उसकी परीक्षाएं प्राथमिकता प्राथमिकता से करवाई जाएं, इसका भी इसके, इस कॉन्फ्रेंस में निर्णय लिया गया है। साथ में कॉन्फ्रेंस में उच्च शिक्षा राज्य मंत्री भंवर सिंह भाटी ने बताया है कि उच्च शिक्षा विभाग ने विश्वविद्यालय परीक्षाओं के शेड्यूल को निर्धारित करने के लिए एक पाँच सदस्यीय समिति बनाई है, जो लॉकडाउन हटने के बाद परीक्षाओं और आगामी शैक्षणिक सत्र के संचालन के बारे में सुझाव देगी और उनके सुझाव के बाद ही आ, सारी रणनीति तैयार की जाएगी। इस समिति के अंदर राजस्थान विश्वविद्यालय, जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय और मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय के कुलपति और आयुक्त कॉलेज शिक्षा और शासन सचिव उच्च शिक्षा को शामिल किया गया है। इसके साथ ही कॉन्फ्रेंस में शिक्षा राज्य मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा से जब मुख्यमंत्री की बातचीत हुई तो उस दौरान गोविंद सिंह डोटासरा ने बताया है कि सभी कक्षाओं की किताबें इस वक्त ऑनलाइन उपलब्ध करवा दी गई हैं। अब विद्यार्थियों के लिए ऑनलाइन कंटेंट जो है वो तैयार करने का कार्य किया जा रहा है ताकि घर पर रहकर जो तमाम विद्यार्थी हैं, जो बच्चे हैं, वो अपनी पढ़ाई को जारी रख सकें। तकनीकी शिक्षण संस्थाओं की यदि हम बात करें तो विद्यार्थियों को ई कंटेंट उपलब्ध करवाने के लिए एक यूट्यूब चैनल तैयार किया गया है, जिस पर 600 से अधिक लेक्चर अपलोड किए गए हैं। अध्यापकों को अधिक से अधिक ई कंटेंट तैयार करने के लिए आ, सरकार ने निर्देशित कर दिया है। और इसके साथ ही आ, हम हमारे दर्शकों को बता दें कि पूरे भारत में राजस्थान अब सबसे ज़्यादा टेस्ट करने के मामले में महाराष्ट्र के बाद दूसरे नंबर पर आ चुका है, यानी कि जहां पर कोरोना की सबसे ज़्यादा स्क्रीनिंग और टेस्टिंग हो रही है उस पूरे हिंदुस्तान में इस वक्त महाराष्ट्र के बाद राजस्थान दूसरे नंबर पर है। इसकी जानकारी हमको अतिरिक्त मुख्य सचिव चिकित्सा स्वास्थ्य जो है रोहित कुमार सिंह उनके माध्यम से मिल रही है कि राजस्थान सरकार ने रैपिड टेस्टिंग के लिए 10 लाख किट्स का ऑर्डर दे दिया है और इनमें से 2 लाख किट्स की जो पहली खेप है वो जल्दी राजस्थान को प्राप्त हो जाएगी।